नमस्कार दोस्तों, श्रीलंका के जीत के बाद बदल गया Asia Cup 2023 का पूरा Points Table. तो क्या है खबर की पूरी जानकारी बताएंगे आपको इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों, आप भी भारतीय टीम के बहुत बड़ा फैंस हैं तो वीडियो को एक लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल का बटन दबाकर नोटिफिकेशन ऑल करना बिल्कुल ना भूलिए। तो दोस्तों, Asia Cup 2023 का दूसरा मुकाबला श्रीलंका और बांग्लादेश के बीच खेला गया। इससे पहले पहला मुकाबला पाकिस्तान और नेपाल के बीच खेला गया था, जिसमें पाकिस्तान ने दो सौ अड़तीस रन की बड़ी अंतर से नेपाल के खिलाफ मैच में जीत दर्ज की थी। वहीं एशिया कप का दूसरा मुकाबला श्रीलंका और बांग्लादेश के बीच खेला गया और इस मुकाबले में बांग्लादेशी टीम टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया और पहले बल्लेबाजी करते हुए बयालीस दशमलव चार ओवर में एक सौ चौसठ रन ही बना पाए, जिसमें बांग्लादेश की तरफ से सबसे ज्यादा नवासी रन हुसनैन सनाटो के बल्ले से निकले। इसके अलावा कोई भी बल्लेबाज कुछ खास नहीं किए और श्रीलंका के सामने विवश नजर आए। श्रीलंका की तरफ से सबसे ज्यादा चार विकेट मथीसा पथिराना ने चटकाए। वहीं लक्ष्य का पीछा करने उतरी श्रीलंकाई टीम के लिए लक्ष्य उतना आसान नहीं रहा और पावर प्ले में ही तैंतालीस रन पर तीन विकेट ढह जाने के बाद लंका पूरा दबाव में आ गया। लेकिन जैसे तैसे करके श्रीलंका टीम पांच विकेट से ग्यारह ओवर शेष रहते लक्ष्य हासिल कर लिए और श्रीलंका की तरफ से सबसे ज्यादा बासठ रन असलंका के नाम रहा। अगर Points Table की बात करें तो ग्रुप ए में पाकिस्तान टीम एक मैच एक जीत दो अंक के साथ पहले नंबर पर, भारतीय टीम जीरो मैच के साथ दूसरे नंबर पर, वहीं नेपाल की टीम एक मैच एक हार के साथ तीसरे नंबर पर है। वहीं ग्रुप बी की बात करें तो श्रीलंका एक मैच एक जीत दो पॉइंट के साथ पहले नंबर पर, दूसरे नंबर पर अफगानिस्तान टीम, वहीं तीसरे नंबर पर बांग्लादेशी टीम काबिज है।